Subscribe Commerce with MJ YouTube channel and press the bell icon to get instant notification whenever I post a new video.
Hello students, welcome back to the video. Students, previous video में हमने investment decision, financing decision and dividend decision के बारे में सीखा था। अगर किसी स्टूडेंट ने वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम Financial Planning के बारे में सीखने वाले हैं, जिसमें हम सीखेंगे what is financial planning, objectives of financial planning and importance of financial planning. चलिए शुरू करते हैं। देखिए स्टूडेंट, जो Financial Planning है ये दरअसल दो वर्ड से मिलकर बना है। First is finance and second is planning. Planning क्या होता है ये तो आपने सीख ही लिया है पहले पार्ट ए में। प्लानिंग क्या होता था? प्लानिंग वो होता था जहां पर हमें ये दिखा डिसाइड करना पड़ता था कि हमें क्या काम करना है, कैसे करना है, कब करना है, किसके द्वारा करना है। तो बस वही तो प्लानिंग होता था। अब इसके साथ एक वर्ड ऐड हो गया है, क्या? फाइनेंस। फाइनेंस का मतलब क्या है? पैसा। तो यहाँ पर हमें पैसे से रिलेटेड प्लानिंग करनी है कि हमें कितना पैसा चाहिए, कहाँ से चाहिए, कैसे चाहिए, ठीक है ना, कैसे लाएंगे उस पैसे को, फिर उस पैसे का क्या यूज करेंगे। तो यही तो होता है Financial Planning. तो आइए डेफिनेशन पढ़ते हैं। It means deciding in advance. तो Financial Planning का मतलब है क्या? डिसाइडिंग इन एडवांस, पहले से ही डिसाइड कर लेना हाउ मच टू स्पेंड, कितना पैसा हम स्पेंड करेंगे, and second is on what to spend, किसमें स्पेंड करेंगे according to the fund at your disposal, किस किस प्रोजेक्ट में हम पैसे को स्पेंड करेंगे, कितना करेंगे और किस किस प्रोजेक्ट में हम स्पेंड करेंगे। तो इसी को हम क्या बोलते हैं? Financial planning बोलते हैं। तो इसके अंदर तीन चीजें इंक्लूड होती है। First is determination of the amount of finance needed. सबसे पहले हमें ये डिटरमाइन करना पड़ता है कि कितने हमें पैसे की जरूरत है। दूसरा हमें क्या डिटरमाइन करना पड़ता है? Determination of source of finance और फंड, कि कितना, कहां से हम उस फाइनेंस, फाइनेंस को रेस करेंगे, उस सोर्स को डिटरमाइन करना पड़ता है। हमने Previous Videos में पढ़ा है क्या-क्या सोर्सेज हमारे पास होते हैं। ओनर फंड से हम पैसे को रेस कर सकते हैं, बोरोड फंड से हम पैसे को रेस कर सकते हैं। इसके बाद थर्ड जो है वो है determination of suitable policies for proper utilization and administration of fund. अब आपने पैसा तो रेस कर लिया, उसके बाद उसके लिए आप क्या बनाओ, सूटेबल पॉलिसीज बनाओ कि ताकि जो आपने पैसा रेस किया है उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो पाए और अच्छे से आप उसको एडमिनिस्ट्रेट भी कर पाए। ओके, I hope आपको क्लियर हो गया होगा what is Financial Planning. आइए देखते हैं इतनी Financial Planning करने का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होता है, क्यों हम Financial Planning करते हैं। आइए स्टूडेंट अब डिस्कस करते हैं what are the objectives of financial planning. Financial planning करके हम क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर पाते हैं। तो दो मेन ऑब्जेक्टिव हैं जो हम Financial Planning करके अचीव कर पाते हैं। First one is to ensure the availability of funds whenever these are required. देखिए ये एक तरीके से मेन ऑब्जेक्टिव होता है Financial Planning का। जब भी कंपनी को पैसे की रिक्वायरमेंट होती है तो उस समय Financial Planning करके कंपनी जो है सफिशिएंट फंड को क्या कर पाती है, अवेलेबल कर पाती है कंपनी के, कंपनी तक। ठीक है, तो जब भी पैसे की रिक्वायरमेंट होगी Financial Planning करो, आपके पास सफिशिएंट फंड अवेलेबल हो जाएगा। दूसरा जो आपका ऑब्जेक्टिव देखने को मिलेगा वो ये है to see that firm does not raise the resources unnecessary. देखिए इसमें क्या होता है, अगर हम कभी भी मार्केट से ज्यादा फंड ले आए या फिर फंड की कमी हो गई तो दोनों ही सिचुएशन का, का होता है कंपनी के लिए नुकसानदायक होती है। ठीक है, तो आपको ज्यादा फंड भी नहीं लाना, कम फंड भी नहीं लाना, जितना फंड है उतना ही लाइए। ठीक है, ज्यादा फंड लाएंगे तो क्या होगा, आप कहीं भी उसे इन्वेस्ट करने लग जाएंगे और जरूरी नहीं है कि हर जगह इन्वेस्ट करके आपको अच्छा ही रिटर्न मिले।
और अगर आपके पास कम फंड होगा तो कम रिसोर्स, आपको पता ही है पैसे की अगर कमी होगी तो क्या नुकसान आपको देखने को मिल सकता है। तो ज़्यादा फंड अगर आएगा तो अगर आपके पास कोई प्लानिंग नहीं होगी तो आप उसे खाली आपके पास पड़ा ही रहेगा, ठीक है ना, पड़ा रहेगा, उसको आपको रिपेमेंट करनी है, रिपेमेंट के साथ साथ इंटरेस्ट पेमेंट करनी है, आपके लिए ही खुद लॉस का बर्डन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, कभी भी ज़्यादा फंड नहीं रेस करना और ना ही कम फंड को रेस करना है, आपको शॉर्टेज भी नहीं होनी चाहिए और फंड एक्सेस में पड़ा भी नहीं होना चाहिए। तो मतलब एक तरीके से Financial Planning करेंगे तो आपके पास रिसोर्सेज जो होगा सही तरीके से उसका यूज हो पाएगा। तो to see that the firm does not raise the resources unnecessary. Okay, आइए स्टूडेंट्स अब सीखते हैं importance ऑफ Financial Planning के बारे में। देखिए फर्स्ट जो इंपॉर्टेंस हमें मिलता है Financial Planning का वो है it facilitate collection of optimum funds. देखिए Financial Planning करके हम एस्टिमेट कर पाते हैं कि हमें फ्यूचर में कितने फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। इसी के साथ साथ क्या होता है, हम सफिशिएंट फंड को क्या करते हैं, रेज करते हैं, जिससे क्या होता है कोई वेस्टेज नहीं होता और ना ही ओवर कैपिटलाइजेशन होता है कोई भी फंड्स का। इसके बाद जो नेक्स्ट हमें इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है वो होता है helps in investing in right project. देखिए सही Financial Planning अगर आप करेंगे तो आपको पता होगा कि मेरे को कितना फंड्स किस प्रोजेक्ट में लगाना है, तो it help in investing in right project. Third जो इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है Financial Planning का वो है helps in the proper utilization of fund. देखिए आप अच्छे से Financial Planning करेंगे तो आपका जो फंड होगा आप उसका सही से क्या करेंगे, यूटिलाइज करेंगे। ओके, आपने अच्छे से कॉर्पोरेट प्लानिंग करी है तो प्लानिंग से क्या होता है, आप प्लानिंग करके ही तो किसी चीज का सही से यूटिलाइज कर पाते हैं। तो Financial Planning करके भी क्या होगा, आप फाइनेंस का सही से क्या कर पाएंगे, प्रॉपर यूटिलाइजेशन कर पाएंगे। इसके बाद जो फोर्थ एडवांटेज हमें मिलता है Financial Planning का वो है it links present with future. देखिए प्लानिंग क्या करता था, प्लानिंग एक ब्रिज बना देता था किसके बीच में, प्रेजेंट से फ्यूचर के बीच में, मतलब दोनों को एक साथ जोड़ लेता था। Financial Planning की मदद से भी हम क्या कर पाते हैं, प्रेजेंट फाइनेंशियल सिचुएशन को फ्यूचर के फाइनेंशियल सिचुएशन से क्या करते हैं, जोड़ पाते हैं। ओके, कि फ्यूचर में हमें कितनी सेल करनी है, कैसा ग्रोथ करना है फ्यूचर में, तो वो ही हम किससे डिटरमाइन कर पाते हैं, Financial Planning से कर पाते हैं। इसलिए कहा गया है it links present with future. Fifth जो एडवांटेज देखने को मिलेगा वो है बेस फॉर फाइनेंशियल कंट्रोल। देखिए Financial Planning में क्या होता है, हम, हम एक्चुअल परफॉर्मेंस और स्टैंडर्ड अपना जो एस्टिमेटेड परफॉर्मेंस है उसको कंपेयर करते हैं। हम प्लानिंग करते समय हम ये देखते हैं कि फ्यूचर में हमें कितना रेवेन्यू जनरेट करना है, फ्यूचर में अपना कितना कॉस्ट आना चाहिए, और जब फ्यूचर में हम एक्चुअल रेवेन्यू जनरेट करते हैं, एक्चुअल कॉस्ट बियर करते हैं, तो उसको आपस में कंपेयर करते हैं, उसी को बोलते हैं फाइनेंशियल कंट्रोल। तो Financial Planning के कारण ही फाइनेंशियल कंट्रोल भी हो पाता है। इसके बाद जो सिक्स्थ हमें इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है वो है helps in avoiding business shocks and surprises. देखिए Financial Planning करके क्या होता है, हम डिटरमाइन कर पाते हैं कि फ्यूचर में हमारे पास क्या शॉक और सरप्राइज देखने को मिल सकते हैं, तो उसके हिसाब से हम क्या करते हैं, उस सिचुएशन को अडेप्ट कर लेते हैं और उस सिचुएशन से बच जाते हैं फ्यूचर में अगर कोई ऐसे शॉक्स या सरप्राइजेस हमें देखने को मिले तो अवॉइड कर पाते हैं। ओके, इसके बाद जो लास्ट हमें एडवांट इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है वो है हेल्प्स इन कोऑर्डिनेशन। देखिए Financial Planning करके क्या होगा, जो भी हमारी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट है जो फ्यूचर में होने वाली है वो हम पूरी कर पाएंगे।
ठीक है, इसके साथ साथ क्या देखने को मिलेगा आपको, जितने भी बिजनेस के फंक्शन हैं, चाहे वो प्रोडक्शन के हों या सेल के हों, सबको एक साथ मिला के काम करेंगे वो। ठीक है, मिला के काम करेंगे तो एक तरीके से क्या होगा, कोऑर्डिनेशन होगा सबके बीच में। तो इसलिए बोला गया है कि helps in coordination. I hope आपको क्लियर हो गए होंगे क्या होते हैं इंपॉर्टेंस, क्या है financial planning and what are its objective. तो आज की वीडियो में हम इतना ही कवर करेंगे स्टूडेंट्स। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, चैनल को Subscribe करिए, शेयर करिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।